iPhone बहुत कमाल की चीज़ है। इसका camera one of the best है मोबाइल कैटेगरी में। इनफैक्ट इस चैनल के सारे वीडियोस भी iPhone पे शूट किए गए हैं। पर यार iPhone का एक बहुत बड़ा दिक्कत है, उसकी विंडोज़ के साथ कंपैटिबिलिटी इतनी अच्छी नहीं है। फ़ोटोज़ और वीडियोज़ ट्रांसफ़र करते करते अच्छे अच्छों की हवा निकल जाती है। तो चलो आज मैं आपको दो तीन तरीके बताता हूँ जिससे आप easily photos, videos, file transfer कर पाएंगे अपने iPhone से विंडोज़ PC में। तो शुरू करते हैं। इस वीडियो में मैं जो भी टूल्स आपको बताऊंगा सब फ्री टू यूज़ है एंड वो मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ। इनफैक्ट जो थर्ड टूल मैं आपको बताऊंगा वो आपके एंड्रॉयड के साथ भी काम करेगा, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। पहले टूल की बात करते हैं snapdrop. तो snapdrop एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। अब इसके थ्रू आप कोई भी फोटोज़, आप फाइल्स इनफैक्ट ट्रांसफ़र कर सकते हो ईजिली। और क्योंकि ये एक वेब बेस्ड एप्लीकेशन है, आपको ना PC पे ना iPhone पे किसी पे भी एक एक्स्ट्रा एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। आपको बस अपना वेब ब्राउज़र खोलना है और विजिट करना है snapdrop डॉट नेट पे। आप जैसे ही ये कर लेंगे दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएंगे और वो विजिबल होंगे स्क्रीन पे। बस एक छोटी सी रिक्वायरमेंट है इसकी, आपके सारे डिवाइसेस जो आप कनेक्ट करना चाहते हैं सेम वाईफाई पे होने चाहिए। अब आप बोलोगे यार मुझे ये मेथड तो बेस्ट लग रहा है, अब मुझे और दो मेथड देखने ही नहीं है, तो रुक जाओ। Snapdrop का एक प्रॉब्लम है, कई बार ऐसा होगा कि उनका सर्वर ही डाउन है, जिसकी वजह से ये टूल यूज़ करना पॉसिबल नहीं होता उस टाइम पे। बट इनके डेवलपर्स काफ़ी एक्टिव हैं और इनके सर्वर्स यूजुअली काफ़ी जल्दी वापस ऑनलाइन आ जाते हैं। तो snapdrop आपका पहला मेथड होना चाहिए क्योंकि ये बहुत ईजी और कन्वीनियंट है। But in case server down है तो अब मैं आपको नेक्स्ट मेथड बताता हूँ जो कि हमेशा रिलायबल रहेगा, Intel Unison. जी हाँ, सेकेंड टूल डिज़ाइन किया गया स्पेशली इंटेल की तरफ से और वही मैनेज करते हैं। इसके लिए ये काफ़ी रिलायबल भी है। Intel Unison को यूज़ करने के लिए आपको सिंपली अपने फ़ोन और अपने PC दोनों में ऐप इंस्टॉल कर देना है और फिर उनको पेयर भी कर दीजिए। अब यूनिसन के दो मेजर रिक्वायरमेंट्स हैं जिसकी वजह से आप फोटोज़ और वीडियोस ट्रांसफ़र कर पाएंगे। पहला, आपके दोनों डिवाइसेस ब्लूटूथ से पेयर्ड होने चाहिए। हाँ, यूनिसन ब्लूटूथ भी यूज़ करता है। सेकेंड रिक्वायरमेंट है कि दोनों डिवाइसेस आपके इंटरनेट से कनेक्टेड होने चाहिए। उनको सेम वाईफाई पे होने की ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट आप अपने फ़ोन को सेल्यूलर डेटा से कनेक्ट करके भी ट्रांसफ़र कर पाएंगे। पर इस टूल का जो सबसे बेस्ट फीचर मेरे को लगता है वो है कि आप इससे कॉल्स भी रिसीव कर सकते हो अपने PC पे। उसके साथ साथ आप टेक्स्ट मैसेजेस भी भेज सकते हो और फ़ोन के नोटिफिकेशंस भी चेक कर सकते हो। तो अगली बार जब आप PC पे काम कर रहे होगे और आपके फ़ोन पे कोई नोटिफिकेशन आए तो आपको PC पे ही दिख जाएगा, हर बार वो फ़ोन उठाने की ज़रूरत नहीं। मुझे पर्सनली ये बहुत पसंद है क्योंकि हर बार मैं फ़ोन उठाता हूँ भाई मेरा दस मिनट तो ऐसे ही चले जाते हैं यार, वो इंस्टाग्राम लगता है निकालना ही पड़ेगा। बट ओवरऑल काफ़ी क्रेजी ऐप। तो तीसरे ऐप की बात करने से पहले अगर आप देखना चाहते हैं कि WhatsApp को PC पे कैसे इंस्टॉल किया जाए तो जाके ये वीडियो देख लीजिए जिसमें मैंने बहुत ईजी तरीके से आपको दो मेथड्स बताए हैं। पर वापस आते हैं वीडियो पे और थर्ड ऐप जो सबसे बेस्ट है मेरे ओपिनियन में वो है send anywhere. Send anywhere के थ्रू आप कुछ भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, फोटोज़, वीडियोस, फाइल, कॉन्टैक्ट, कुछ भी अपने iPhone से PC में। इनफैक्ट सिर्फ PC पे नहीं, आप iPhone से एंड्रॉयड पे भी ये सारी चीज़ें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। एंड सिर्फ सेंड नहीं, आप रिसीव भी कर सकते हैं एक Android phone से।
तो गए वो झंझट वाले दिन जब आपको अपने दोस्त से फोटोज़ लेने हैं जो कि एंड्रॉयड यूज़ करता है और आप iPhone पे हैं। One app for all solution है ये। अब इस ऐप को यूज़ करने के लिए खाली एक सिंगल रिक्वायरमेंट है कि जो डिवाइस आप कनेक्ट करना चाहते हो वो इंटरनेट पे कनेक्टेड होने चाहिए। अब वो सेल्यूलर पे कनेक्टेड हैं या वाईफाई पे कनेक्टेड हैं या अलग अलग वाईफाई पे कनेक्टेड है, सब चलेगा। इनफैक्ट यहाँ पे आपको ब्लूटूथ की भी ज़रूरत नहीं जो कि Intel Unison की रिक्वायरमेंट थी। फाइल ट्रांसफ़र काफ़ी सिक्योर है इस पर, क्योंकि हर टाइम आप फाइल सेंड कर रहे हो रिसीविंग डिवाइस पे आपको सिक्स डिजिट कोड एंटर करना पड़ता है। ये बिल्कुल मुझे शेयर इट ऐप जैसी याद दिला रही है जो कि कुछ साल पहले काफ़ी ज़्यादा चल रहा था। पर इस ऐप पे प्राइवेसी का कोई इशू नहीं है क्योंकि ये एक कोरियन कंपनी है जो कि बेस्ड है सियोल साउथ कोरिया में, तो टेंशन की कोई बात नहीं। तो बस ये थे तीन अमेजिंग मेथड जिससे आप इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हैं फाइल्स, फोटोज़, वीडियोज़ अपने iPhone से PC में। तो अगली बार जब कभी भी अगर आपका कोई दोस्त बोले कि यार मैं iPhone से फोटोज़ नहीं भेज पा रहा हूँ, तो उसको ये वीडियो ज़रूर भेजना। और अगर आपके पेरेंट्स भी iPhone यूज़ कर रहे हैं तो उन्हें भी ये वीडियो भेजो, क्योंकि उनके लिए स्टोरेज बहुत बड़ी दिक्कत होती है, एटलीस्ट मेरे पेरेंट्स के लिए तो होती है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काम आएगी और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ऐसे और वीडियोस के लिए। और अगर आपको टेक्नोलॉजी रिलेटेड कोई भी और क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर पूछिए, मैं सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। और अगर इस वीडियो की वजह से आपकी लाइफ थोड़ी भी ईजी हुई है तो कमेंट सेक्शन में ये कैमरा इमोजी डाल दीजिए। बाकी मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।